एक और टूल की बात करें जो डिसकवर करके देगा आपको किसी अपसाइट के सब डॉमेंज, स्टेटर्स के बारे में और सब डॉमेंज की सारी डीटेश विद आई पे अड्रस एंड विद आई इस्टेटर्स तो हम बात करते हैं नॉक टूल की इसका यूज किस तरीके से कर हम देखेंगे सबसे पहले आप यह जान लेजिए कि मैं आपको बहुत सारे टूल की बारे में इंफ्रमेशन क्यों दे रहा हूं जबकि वह सेम इंफ्रमेशन प्रोइट कर रहे हैं वह इसलिए क्योंकि हर एक टूल हर एक लीनेख्स वरजन के साथ आपको अपको कर सकते हैं तो आप चले जाएं अपने git clone पर अपने github पर और github पर डालने के आप या फिर आप डारेक्ट लिगूगल से सर्च कर सकते हैं कि नॉसी के noc.jit या फिर github noc.jit और आपको पाथ मिल जाएगा उसे आप कॉपी कर लें और यहां git clone तर्मिंटर में git clone लिखकर उसे पेस्ट कर दें और इसका जो आपका जो डाउनलोडिंग है वो आपका शुरू हो जाएगा इंस्टालेशन शुरू हो जाएगा डाउनलोडिंग तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं जस्ट इंटर करें और आप देखेंगे कि यह बहुत चोटा से ठीटोल है मैंने उल्री इसे डाउनलोट करके रखा हूए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा पॉर्स पात में इसली नहीं आरहा है क्योंकि मैंने और दाउनलोड किया है और फिर से वह understand आपको जाना पड़ेगा उस पात के अंदर उस डायिक्तिरी के अंदर तो हम आपने देखा था है कि जब हम python की बात करते हैं तो python में जो कोई tool अगर बना हुआ होता है तो वो .py extension के साथ आता है और हमें linux में जब भी कुछ run करना हो तो by default.forward slash और जो हमारी python file होती है उसके साथ हम उसे run करते हैं आप चाहें तो यहां directly target दे सकते हैं google.com अगर आपको find out करना हो subdomains और सारी details की बारे में तो आप directly दे सकते हैं या फिर पहले run कर लें और फिर आप उसकी details देते हैं चलिए हम यहां पर सबसे पहले इस बार run करते हैं facebook का और facebook की details को लेते हैं hit enter तो आप देखेंगे यहां पर नॉक पिवाय जो है वह on हो चुका है और आपको पकायदा पुरे IP addresses के साथ show करेंगे कुनका status क्या चालू है तो आप यहां देखते जाएं तो आपको सारी की सारी information यहां पर मिल जाएगी कि क्या status है और क्या run कर रहा है तो यहां पर जो भी IP addresses है वह आपको यहां पर दिखाई देंगे आप देख सकते हैं IP addresses मैंने यहां पॉस किया हुआ है 13.13.79.35 status है 302, alia से host नहीं है और यहां पर domain का नाम है जो साथ आपने कभी नहीं सुना होगा about.facebook.com और third number पर आप देखेंगे 302 host है और host में आपको शो कर रहा है star.mini.ctnr.facebook.com जैसे बहुत सारे domains हैं जहां पर आप find out कर सकते हैं कि कौन-कौन से लूपूल्स हैं यहां आपको सबसे बड़ी बात यह जो आपको शो कर रहा है वो alia type शो कर रहा है और status शो कर रहा है तो यह इस बात का आप ध्यान रखेंगे यह आपको दूसरे टूल से नहीं मलेगा तो कोई ना कोई टूल कोई other tool आपको कुछ extra information provide करता ही है जो आपको previous tool में कभी ना कियो तो यह भी एक फाइदा होता है कि more than one tool आप अगर किसी चीज़ के बारे में जाने किसी information gather करने के लिए use करें तो वो platform के साथ compatible भी होता है और आप बहुत सारी information gather भी कर सकते हैं यह आप देख सकते है information gathering on है और यह आपको पूरा show कर रहा है कितना समय लगेगा यह आपकी RAM पर और आपके internet की speed पर depend करेगा और आपको थोड़ा सा patience रखना है क्योंकि hacking का मतलब ही patience है आपको बहुत सबरी रखना होता है कभी-कभी कोई आपको target target की details निकालनी हो या bug bounty यूज करना हो तो आपको महीनों वेट करना पड़ता है एक ही chair पर आप बैठे हैं और आपको सारी की सारी information gather करनी होती है सिर्फ आप अपने daily जो work होते हैं जो necessary work है उनके लिए समय निकालते हैं और फिर आप और आपका computer bug bounty bug bounty के लिए ऐसा ही होता है घंटों आपको बैठना पड़ता है और सेम hackers करते हैं तो आपको यही चीजे करनी है आपको ध्यान रखना है कि आपको इस तरीके की information gather करनी है तो आपको क्या करना आप देख सकते हैं सारी के सारे जितने भी domain name से यह list बहुत लंबी है और भी search होगी मैं यहां पर इस वीडियो को post कर रहा हूं इस वीडियो को यहां पर विराम दे रहा हूं वह इसलिए क्योंकि बहुत सारी information है बहुत सारा जो आपका domain से facebook के काफी सारी domain से काफी समय लेगा तो आपके case में आपको पुर अबरे domain सेर्च करके मिल जाएंगे